नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, Zee5 की सीरीज़ काली का दूसरा सीजन आने ही वाला है। ये जो सीरीज़ थी काली, ये Zee5 की पहली बांग्ला सीरीज़ थी। हालांकि अब ये हिंदी, तमिल, मलयालम कई भाषाओं में उपलब्ध है और ये सीरीज़ आई थी नवंबर 2018 में। प्रोड्यूसर हैं इसके परमव्रत चट्टोपाध्याय और डायरेक्टर है कोरुक मुर्मू। तो दोस्तों, दूसरा सीजन आने से पहले आज मैं बात करूंगा पहले सीजन के बारे में। आज मैं पहले सीजन की कहानी थोड़ी सी लंबी आपको सुनाने वाला हूं और इसके जो दूसरे एस्पेक्ट हैं उसके बारे में बात करने वाला हूं, ताकि यदि आपकी इच्छा दूसरा सीजन देखने की हो, आपने पहला सीजन नहीं देखा हो, तो ये वीडियो देखने के बाद आप आसानी से दूसरा सीजन देख सकते हैं और ये समझ सकते हैं कि पहले सीजन में कहानी किस तरह की थी और क्या-क्या वहाँ हुआ था। दोस्तों, पहले सीजन में हमने देखा ये जो कहानी है, ये कहानी है काली की। काली की भूमिका में हमने देखा पाउली दाम को। तो काली जो है वो अपने बेटे सनी के साथ अकेले रहती हैं और वो जो मेकअप वगैरह के काम करके घर घर जाकर के लोगों का मेकअप करती हैं और उससे अपना जीवन यापन करती हैं। उनका पति है जो कि अलग रहता है और इनका जो पति है वो आपराधिक चरित्र का व्यक्ति है, वो तस्करी आदि के काम में है। और जो सीरीज़ का पहला ही एपिसोड है, इसमें आपको पात्रों का परिचय तो मिल ही जाता है, ये भी पता चल जाता है कि कहानी कितनी इंटरेस्टिंग होने वाली है। पहले ही एपिसोड में ये जो काली है, काली के हस्बैंड हत्या के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिए जाते हैं और इनका बेटा सनी एक एक्सीडेंट का शिकार हो जाता है। पता ये चलता है कि सनी के जो लंग है वो काफ़ी डैमेज हो चुका है, इसके इलाज के लिए तत्काल चाहिए 6 लाख रुपए और मोहलत है केवल 12 घंटे की, यानी कि काली को केवल 12 घंटे में 6 लाख रुपए जुटाने हैं। उसके पास अब देखिए उतने पैसे तो थे नहीं, बहुत मुसीबत हो गई। अब वो जाती है लॉकअप में मिलने अपने पति से। उसका पति बताता है कि उसके घर में उसने एक पैकेट छिपा करके रखा है और वो पैकेट अगर वो किसी खास जगह पर दे दे तो उसे ढेर सारा पैसा मिलेगा। वो पैकेट होता है ड्रग्स का। और काली अब पहले तो हिचकिचाती है कि उसे लगता है कि कोई गलत काम नहीं करना चाहिए और अगर वो पकड़ी गई, वो भी जेल चली गई तो फिर उसके बेटे का क्या होगा। लेकिन अब चूंकि उनके पास दबाव है, बहुत सारे रुपए इकट्ठे करने हैं, समय कम है, तो वो एक रिस्क लेने को तैयार होती हैं। वो फिर उस पैकेट को लेकर के जाती हैं, डिलीवर करती हैं और फिर धीरे-धीरे वो जिस तरह से घटनाएं आगे बढ़ रही हैं वो ड्रग्स के इस काले धंधे में घुसती चली जाती हैं। इकट्ठे उनको 6 लाख रुपया मिलता नहीं है, फिर कोई दूसरा ऑफर मिलता है, कोई तीसरा ऑफर मिलता है और वो एक-एक करके इन ऑफर्स के चक्कर में इस धंधे में घुसती चली जाती हैं। कई सारे खतरे मोल लेती हैं। एक स्थिति तो ये आ जाती है कि वो गैंगवॉर में फंस जाती हैं और जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन है वो भी अपनी जगह पे चल रहा है। पुलिस अधिकारी की भूमिका में आप देखते हैं जो पुलिस अधिकारी हैं अनिकेत बोस, राहुल बनर्जी को। तो अनिकेत बोस इस ड्रग्स के धंधे का खात्मा करना चाहते हैं। कई बार अब अनिकेत और काली का आमना सामना होता है सीरीज में और हम देखते हैं कि अनिकेत और काली का एक पास्ट था, तो इनकी जो आपस की केमिस्ट्री है वो देखना भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। कहानी कई मोड़ लेती है, कई इसमें उतार चढ़ाव आते हैं। जो बिल्कुल ही आखिरी दृश्य है उसमें आप देखते हैं कि जो काली है वो एक गैंग वॉर में फंसी हुई है, कैसे वैसे करके वो पैसे लेकर के भागती है और फिर अपने बेटे के इलाज का पैसा जमा करवाती है। उसके बाद होता यह है कि उसके बेटे का अपहरण कर लिया जाता है। उसके पास एक वो बीमार है और गैस सिलेंडर लगा हुआ है, ऑक्सीजन सिलेंडर उसके सपोर्ट में लगा हुआ है और जो ऑक्सीजन सपोर्ट है वो कुछ ही घंटों का बचा हुआ है। यानी काली के पास अब ये चैलेंज है कि वो अपने बच्चों को, बच्चे को कुछ ही घंटों में छुड़वाए, नहीं तो उसकी जान जा सकती है। एग्जैक्टली दूसरा सीजन अब यहीं से शुरू होने वाला है। हालांकि जो पहले सीजन में कुछ पात्र थे, जैसे कि थे ओसी मित्रा, ओसी मित्रा की भूमिका में आपने देखा होगा शांतिलाल मुखर्जी को, तो अब ये ओसी मित्रा के कैरेक्टर दूसरे सीजन में आपको नहीं दिखेगा। कुछ नए पात्र यहाँ जरूर इंट्रोड्यूस होने वाले हैं। तो दोस्तों जो दूसरा सीज़न है उसका मतलब जिस तरह से पहला सीज़न खत्म हुआ था, तो ये उम्मीद तो ज़रूर है कि दूसरा सीज़न भी बड़ा ही सनसनीखेज और बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर आप बात करें अभिनय की तो पहला सीज़न बहुत ही शानदार गुजरा। हमने देखा पाओली दाम को, बहुत अच्छी अभिनेत्री है वो, बांग्ला की चर्चित अभिनेत्री, और यहाँ भी उन्होंने अच्छा अभिनय किया था। या फिर जो दूसरे अन्य कलाकार थे, चाहे वो राहुल बनर्जी हो या शांतिलाल मुखर्जी, वो सब अच्छे कलाकार यहाँ दिखे थे। अब दूसरे सीज़न में देखना होगा कि किस तरह का प्रस्तुतिकरण होता है। हालांकि जो पहले सीज़न का प्रस्तुतिकरण था वो बेहतरीन था। जो पहला ही एपिसोड था, जैसे मैंने आपको बताया, उसमें कहानी के बारे में आपको एक आइडिया लग जाता है और जैसे जैसे ये कहानी आगे बढ़ती है, जैसे जैसे काली अलग अलग घटनाओं में अलग अलग खतरों में उलझती चली जाती है, वो देखना काफ़ी ही दिलचस्प था पहले सीज़न में। तो अब दूसरा सीज़न देखते हैं किस तरह का होने वाला है। दोस्तों देखिए कि पहले सीज़न में हालांकि जो एक कहिए कि इस कहानी का थ्रस्ट था या एक मैसेज था, वो ये था कि कोई भी महिला कमज़ोर नहीं होती है। अगर उसको बिल्कुल ही जान पे बना है या फिर अपनों की बात आ जाए तो वो कुछ भी कर सकती है। और देखिए इसीलिए इस सीरीज़ का नाम रखा गया काली। जो हिंदू माइथोलॉजी है उसमें काली जो भगवान है, माता काली है, वो उनका स्वभाव कैसा है, उनका स्वभाव क्रोधी है और वो किसी की भी हत्या करती हैं, हालांकि राक्षसों की करती हैं, तो खून खराबा करने से वो डरती नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही हमारी कैरेक्टर थी जो कि पहले सीज़न में हमने देखा। और पहले सीज़न के जो आठ एपिसोड थे उनका नाम भी इसी तरह से कुछ रखा गया था, जो कि माता काली के नाम के नाम है अलग अलग, जैसे कि काली हैं या पीताम्बरा हैं या तारा है, तो ये सारे नाम आपको एपिसोड में दिखे थे। तो दोस्तों पहला जो सीज़न था वो बेहतरीन था।
कहानी के मामले में, स्क्रीन प्ले के मामले में, एक्टिंग के मामले में। और दूसरा सीज़न जो है उसकी कहानी चूँकि एक बहुत ही रोमांचक मोड़ से शुरू हो रही है, तो हम उम्मीद करते हैं कि दूसरा सीज़न भी उतना ही बेहतरीन होगा। अब देखिए कुछ ही दिनों में दूसरा सीज़न आने वाला है, मैं तो देखूंगा ही, आप भी देखिए और मैं उसका रिव्यू लेकर के फिर आपके सामने आऊँगा। तब तक दोस्तों देखिए आप मेरे वीडियोस, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि अभी-अभी सब्सक्राइब किया है तो बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल भी प्रेस करिएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।